नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम रेहान है और आज मैं the tetra academy की ओर से आपको GIG के बारे में मूल जानकारी दूंगा। आज हम जानेंगे GIG शब्द की उत्पत्ति और फ्रीलांसिंग उद्योग में इसका उपयोग और Populii dot A I के गिग्स के बारे में। GIG शब्द की उत्पत्ति। GIG शब्द की उत्पत्ति संगीत उद्योग से हुई है। बीसवीं सदी की शुरुआत में, खासकर जैज समुदाय में, इसे संगीतकारों के लाइव प्रदर्शन को संदर्भित करने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। उदाहरण के लिए, जब कोई जैज बैंड किसी क्लब में प्रदर्शन करता था तो उसे GIG कहा जाता था।
Yeah.
फ्रीलांसिंग इंडस्ट्री में GIG का उपयोग। समय के साथ GIG शब्द का उपयोग संगीत उद्योग से बाहर निकलकर व्यापक रूप से अल्पकालिक कामों के लिए किया जाने लगा। जैसे जैसे डिजिटल प्लेटफॉर्म और ऐप्स का विकास हुआ, GIG का मतलब अस्थायी, लचीले कार्यों यानी फ्लेक्सिबल वर्क्स से होने लगा। GIG इकोनॉमी। GIG इकोनॉमी ने परंपरागत रोजगार मॉडल में बदलाव लाया। अब लोग अस्थायी और लचीले कार्यों को प्राथमिकता देने लगे हैं, जो उन्हें freelancers के रूप में काम करने का मौका देता है। उदाहरण के लिए, एक फ्रीलांसर अब data entry, graphic design, content writing आदि जैसे विभिन्न कार्य कर सकता है। टेक महिंद्रा का Populii dot A I platform freelancers को वैश्विक स्तर पर काम करने का मौका देता है। इसके साथ ही tetra academy के प्रशिक्षक आपके कौशल को बढ़ाने में मदद करते हैं, ताकि आप अपने गिग्स में बेहतर प्रदर्शन कर सकें। Populii dot A I शुरुआत कैसे करें? Populii dot A I के साथ शुरुआत करना बहुत आसान है। प्लेटफॉर्म पर पंजीकरण करें, अपनी प्रोफाइल पूरी करें और गिग्स के लिए आवेदन करना शुरू करें। अपने skill set को बढ़ाने के लिए tetra academy के ट्रेनिंग प्रोग्राम का उपयोग कर सकते हैं। Populii dot A I के मुख्य गिग्स है rating project, math experts, user studies test one और अब नए गिग्स भी ऐड हो रहे हैं।
Wow!
हमें उम्मीद है कि आपको GIG शब्द और फ्रीलांसिंग इंडस्ट्री में इसके उपयोग के बारे में जानकारी मिली होगी। आज ही Populii dot A I के साथ शुरुआत करें और अपने फ्रीलांसिंग करियर को अगले स्तर पर ले जाएं। अधिक जानकारी के लिए Populii dot A I website पर जाएं या हमसे संपर्क करें। The tetra academy YouTube channel को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही लर्निंग वीडियोस देखते रहिए। हमने Populii वीडियो प्लेलिस्ट बनाई है जिसमें आप जाकर विभिन्न जानकारियां और वीडियोज देख सकते हैं। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक अपना ध्यान रखिए। Take care.